हेलो फ्रेंड्स, मैं Abhishek Joshi, electrical engineer in Birla group of companies. दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे कि इंडस्ट्रीज़ में मोटर का आरपीएम चेंज करने के लिए कौन से मेथड्स का सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। हमारे एक व्यूअर ने कमेंट किया है कि इंडस्ट्रीज़ में आप लोग मोटर का आरपीएम चेंज करते कैसे हैं। अगर किसी मोटर का आरपीएम 1500 आरपीएम है तो उस केस में उसका आरपीएम किस तरह से चेंज किया जा सकता है, कौन से मेथड्स का इंडस्ट्रीज़ में यूज़ किया जाता है जिससे आप मोटर का आरपीएम बहुत स्मूथली चेंज कर सकते हैं, ये सब आज मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। तो दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। देखिए, इंडस्ट्रीज़ में मोटर का आरपीएम चेंज करने के लिए Variable Frequency Drive यानी कि VFD का यूज़ किया जाता है। VFD basically एक स्टार्टिंग मेथड भी है। जैसे डीओएल स्टार्टिंग होता है, स्टार डेल्टा स्टार्टिंग होता है, वैसे ही VFD भी एक तरीके का स्टार्टिंग मेथड है। फ़र्क सिर्फ इतना है कि इस स्टार्टिंग मेथड में आप मोटर का आरपीएम बहुत ईजिली अपनी इच्छा अनुसार चेंज कर सकते हैं। अब दोस्तों, सवाल ये आएगा कि Variable Frequency Drive का मतलब क्या होता है। जब हम लोग VFD बोलते हैं तो बेसिकली हम किस चीज़ की बात करते हैं। तो देखिए, Variable Frequency Drive तो बेसिकली ये एक ऐसी ड्राइव है जो फ्रीक्वेंसी को वेरी करके आपको डिजायर्ड आउटपुट प्रोवाइड करती है। हमारा डिजायर्ड आउटपुट क्या है? हमारा डिजायर्ड आउटपुट है मोटर के आरपीएम को वेरी करना। तो बेसिकली Variable Frequency Drive एक ऐसी ड्राइव है जो फ्रीक्वेंसी को वेरी करके आरपीएम को वेरी करने का काम करती है। अब दोस्तों, सवाल ये आएगा कि Variable Frequency Drive ये करती कैसे है, फ्रीक्वेंसी और आरपीएम का आपस में रिलेशन क्या है, फ्रीक्वेंसी को चेंज करके आप आरपीएम को कैसे चेंज कर सकते हैं। तो देखिए, Variable Frequency Drive का ये बेसिक ब्लॉक डायग्राम देखिए। Variable Frequency Drive में बेसिकली एक रेक्टिफायर सर्किट होता है जो एसी को डीसी में कन्वर्ट करने का काम करता है। इसके बाद हम लोग एक डीसी यूनिट लगाते हैं, एक डीसी लिंक का यूज़ किया जाता है। उसके बाद एक इन्वर्टर यूनिट का यूज़ होता है जो अगेन डीसी को एसी में कन्वर्ट करता है और फिर इस एसी पावर को हम लोग मोटर में भेजते हैं। अब दोस्तों, सवाल यह आएगा कि आप एसी को डीसी में कन्वर्ट कर क्यों रहे हैं और फिर डीसी को वापस से एसी में क्यों कन्वर्ट कर रहे हैं, इन सब चीज़ों का पर्पस क्या है। तो देखिए, Variable Frequency Drive basically आपके मोटर की जो वेवफॉर्म होती है, जो एसी की वेवफॉर्म होती है, जो साइनोसाइडल फॉर्म में होती है, उसको बेसिकली चेंज करके आपके आरपीएम को चेंज करती है। अब प्रॉब्लम ये है कि जो एसी वेवफॉर्म है, जो साइनोसाइडल वेवफॉर्म है, वो ऑलरेडी डिस्टर्ब्ड वेवफॉर्म है, तो उसमें कुछ चेंजेस करना बहुत आसान नहीं होता। इसलिए हमें एक ऐसे अरेंजमेंट की ज़रूरत है कि हम पहले एसी को डीसी में कन्वर्ट कर दें, क्योंकि डीसी की जो वेवफॉर्म है ये एक स्ट्रेट लाइन होती है, ये काफ़ी स्टेबल होती है। तो जब भी आप एसी को डीसी में कन्वर्ट करते हैं तो इस स्टेबल वेवफॉर्म में आप जो चेंजेस करना चाहे वो कर सकते हैं और उसके बाद जब आप उसको वापस एसी में कन्वर्ट करेंगे तो आपको जो आउटपुट चाहिए था वो आउटपुट आपको मिल जाएगा।
तो यही काम दोस्तों Variable Frequency Drive का होता है। अगर आपकी मोटर 1500 आरपीएम की है और आपको उसको 1200 आरपीएम में चलाना है तो Variable Frequency Drive सबसे पहले एसी वेवफॉर्म को डीसी में कन्वर्ट कर देगी, यानी एसी को डीसी में कन्वर्ट कर दिया जाएगा रेक्टिफायर का यूज करके। उसके बाद वो जो डीसी वेवफॉर्म आपको मिली है उसको हम और स्टेबल करेंगे डीसी लिंक का यूज़ करके, और अब इस डीसी में जो चेंजेस आप करना चाहें वो आप कर सकते हैं। उसके बाद इस डीसी को अगेन एसी में कन्वर्ट किया जाएगा इन्वर्टर सर्किट का यूज़ करके, और अब जो एसी आउटपुट आपको मिला है ये इस तरीके का होगा कि आपकी 1500 आरपीएम की मोटर 1200 आरपीएम में घूमने लगेगी। इसलिए दोस्तों जो Variable Frequency Drive है ये फ्रीक्वेंसी और वोल्टेज दोनों को सेम प्रोपोर्शन में वेरी करती है, जिसके वजह से आप आरपीएम को वेरी कर सकते हैं। इसका मतलब ये है कि Variable Frequency Drive में V by F ratio को हमेशा कांस्टेंट रखा जाता है। V by F ratio का मतलब ये है कि आपका जो वोल्टेज है और आपकी जो फ्रीक्वेंसी है इसको एक प्रोपोर्शन में ही वेरी किया जाएगा, क्योंकि ओवरऑल आपका जो पावर है वो हमें चेंज नहीं करना है। आपकी मोटर जितने किलोवाट की है वो पावर रेटिंग चेंज नहीं होनी चाहिए, पर जब हम फ्रीक्वेंसी चेंज करेंगे तो हमें वोल्टेज को भी उस हिसाब से चेंज करना पड़ेगा कि आपका जो ओवरऑल मोटर का जो किलोवाट है, जो मोटर की पावर रेटिंग है, वो चेंज ना हो। तो इसलिए Variable Frequency Drive में वोल्टेज और फ्रीक्वेंसी इन दोनों को वेरी किया जाता है आपको डिजायर्ड आउटपुट प्रोवाइड करने के लिए। अब दोस्तों सवाल आता है कि क्या Variable Frequency Drive को हम हर एप्लीकेशन में यूज़ कर सकते हैं? तो देखिए कर तो सकते हैं, लेकिन Variable Frequency Drive का जो इंस्टॉलेशन कॉस्ट है ये बहुत हाई होता है। Variable Frequency Drive काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव होती है, इसलिए इंडस्ट्रीज में ऐसी एप्लीकेशंस जिनका आरपीएम आपको बहुत बार वेरी करने पड़ते हो, जैसे कि कोई ब्लोअर हो गए जिसका आरपीएम आपको बार-बार चेंज करना है, या कुछ बेल्ट कन्वेयर हो गए जिसका आरपीएम आपको बार-बार चेंज करना है, ऐसी ड्राइव्स पे, ऐसी एप्लीकेशन में ही आप VFD को लगाना प्रिफर करते हैं। अगर आपकी एप्लीकेशन ऐसी है कि एक बार मोटर चालू हो जाए तो उस आरपीएम को आपको छेड़ने की रिक्वायरमेंट नहीं है, तो उस केस में आप डीओएल स्टार्टिंग या स्टार डेल्टा स्टार्टर के तरफ जा सकते हैं। पर अगर आपको आरपीएम वेरी करना है तो उस केस में Variable Frequency Drive ही इंडस्ट्रीज में प्रैक्टिकली यूज़ किया जाता है। तो दोस्तों ये बेसिक वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मैं आपसे मिलता हूँ कल ऐसे एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए। Good bye.